Hello friends, study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 7 अक्टूबर 2020। तो चलिए आज का Current Affairs शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में भारत ने अपने C one thirty J super Hercules cargo विमानों की मरम्मत के लिए कलपुर्जों समेत कई उपकरणों का ऑर्डर कौन से देश के रक्षा विभाग को दिया है? Option A Israel, option B America, option C France, option D रूस। देखिए, अमेरिकी रक्षा विभाग पेंटागन, ध्यान रखिएगा ये जो अमेरिका का रक्षा विभाग है उसका नाम है पेंटागन। पेंटागन, अमेरिकी रक्षा विभाग पेंटागन भारत के C one thirty J super Hercules विमान बेड़े के लिए कलपुर्जों और उपकरण मुहैया कराएगा। इसके लिए 9 करोड़ यानी करीब छह सौ, छह सौ साठ करोड़ रुपए, सॉरी 9 करोड़ डॉलर यानी 660 करोड़ रुपए की खरीद के प्रस्तावों को स्वीकृति दी है। अमेरिकी संसद को पेंटागन के डिफेंस सिक्योरिटी ऑपरेशन एजेंसी ने बताया कि प्रस्तावित बिक्री अमेरिकी, अमेरिका की विदेश नीति और राष्ट्र सुरक्षा का समर्थन करती है। भारत अमेरिकी रणनीतिक साझेदारी और इस अहम रक्षा सहयोगी देश की सुरक्षा को मजबूत करने के लिए मंजूरी दी गई है। भारत ने अपने C one thirty J super Hercules cargo विमानों की मरम्मत के लिए कलपुर्जों समेत कई उपकरणों का ऑर्डर दिया है। स्पेयर पार्ट और सर्विस की सुविधा मिलने से भारतीय वायुसेना को यह बेड़ा अपनी ऊंचाई वाले अभियानों के लिए हर समय तैयार रहेगा। अमेरिका ने भारत समेत दुनिया के 17 देशों को C one thirty J super Hercules विमानों की बिक्री की है। भारत के पास अभी इस इस तरह के 5 विमान हैं और 6 विमानों का ऑर्डर दिया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में सामुदायिक शौचालय के निर्माण और रखरखाव के लिए संसाधन जुटाने के मकसद से 6 माह तक चलाए गए अभियान में कौन सा राज्य प्रथम, प्रथम पुरस्कार मिला है? Option A Gujarat, option B Kerala, option C Andhra Pradesh, option D Madhya Pradesh. देखिए, सामुदायिक शौचालयों के निर्माण और रखरखाव के लिए संसाधन जुटाने के मकसद से 6 माह तक चलाए गए अभियान में गुजरात ने राज्य श्रेणी में पहला पुरस्कार हासिल किया है। स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय अभियान की शुरुआत 1 नवंबर 2019, ध्यान रखिएगा नवंबर, ठीक है, नवंबर, एक नवंबर, एक नवंबर 2019 को की गई थी और, और यह 30 अप्रैल 2020 तक जारी रहा। केंद्र सरकार ने, केंद्र सरकार के इस अभियान की मकसद, सॉरी यहाँ पे लिख लीजिएगा, 30 अप्रैल 2020 तक। तो ये दोनों का जो टाइम डिफरेंस है वो देख लीजिएगा, 6 महीने का हो रहा है, ठीक है, छह मंथ का हो रहा है, जारी रहा। केंद्र सरकार के इस अभियान का मकसद जिलों, ब्लॉकों और गांवों को उनके सामुदायिक शौचालय के निर्माण, रंग रोगन और रखरखाव के लिए संसाधन को जुटाने के लिए प्रेरित करना था। जल शक्ति मंत्रालय ने एक बयान जारी कर बताया कि सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार जो है वो तमिलनाडु के तिरुनेलवेली, सर्वश्रेष्ठ ब्लॉक का पुरस्कार मध्य दिल्ली के उज्जैन जिले के खारा खारारोद सॉरी खचरोद को, सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार तमिलनाडु के सेलम जिले के चिन्नानपुर को प्रदान किया गया है। तो जो राज्य को मिला है वो गुजरात को मिला है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में भारत हिमालयन भूविज्ञान संस्थान के ने रिवालसर झील की गाद का अध्ययन करके 3200 से 2570 साल पहले की मानसून की स्थिति का पता लगाया है। यह झील भारत के कौन से राज्य में स्थित है, अवस्थित है? Option A Uttarakhand, option B Himachal Pradesh, option C Kashmir, option D Karnataka. देखिए, देश ने बीते 3200 साल में भारी मानसून, सूखे, कम बारिश, सुहावने मौसम और भारी हिमपात के पांच बड़े दौर देखे हैं। कई कई बार अकाल जैसे हालत भी पैदा हुए हैं। वाडिया हिमालय भूविज्ञान संस्थान के अध्ययन के मुताबिक मौसम के मौसम के मौसम के सभी बदलते मिजाज के चलते सभ्यता का विकास हुआ। विज्ञानियों ने दो से तीन साल तक हिमाचल प्रदेश के मंडी स्थित रिवालसर झील की गाद का गाद आदि का अध्ययन कार्बन डेटिंग व आइसोटॉपिक अध्ययन किया है। अध्ययन दल ने बताया कि रिवालसर झील में 6.5 मीटर गहराई में ड्रिल कर गाद निकाली गई। इसमें बालू और चिकनी मिट्टी आदि के अलग अलग सैंपल लिए गए। इन सैंपल का इन सैंपल की कार्बन डेटिंग कराकर अवधि अवधि निकाली गई, क्योंकि चिकनी मिट्टी भारी होती है और उसे बहा कर लाने के लिए बहुत अधिक पानी चाहिए, जबकि बालू कम बारिश या हवा के साथ भी उड़ उड़कर जमा हो सकता है। अध्ययन के बाद स्पष्ट हो गया कि जमी हुई चिकनी मिट्टी या भारी गाद की अवधि 1200 ईसा पूर्व करीब 32 यानी करीब 3200 साल पहले की है। साफ हो गया है कि उसे इस दौरान मानसून बेहतर स्थिति में था। उस दौर यह दौर 3200 से 2570 साल पहले तक चला। हालांकि मानसून निरंतर रफ्तार पकड़ रहा था और आज से 1570 साल पहले तक यह अपने चरम स्तर पर दिखा, क्योंकि कार्बन डेटिंग में सर्वाधिक चिकनी मिट्टी इसी अवधि की पाई गई है। चरम पर पहुंचने के बाद मानसून तेजी से लुप्त हो गया और 450 से 650 तक यानी 200 वर्षों के दौरान भयंकर सूखा पड़ा, क्योंकि झील में इस अवधि का सर्वाधिक बालू पाया गया है। कार्बन डेटिंग के डेटिंग के सामने आया कि रिवालसर झील में वर्ष 1950 से लेकर 1350 तक चिकनी मिट्टी व बालू दोनों ठीक मात्रा में मिले हैं। इससे निष्कर्ष निकाला गया है कि उस दौर के उस दौर में मौसम बेहद सुहावना था। यह निष्कर्ष उन तथ्यों से मेल खाता है जिसे देश का स्वर्णिम युग कहा जाता है। कृषि व पशुपालन के लिहाज से भी यही दौर सबसे उपयुक्त माना गया।
देखिए, बात करें रिवालसर झील के बारे में, रिवालसर झील के बारे में बात करें तो रिवालसर हिंदू, सिख और बौद्धों में, बौद्धों के लिए एक महत्वपूर्ण धार्मिक स्थान है। रिवालसर में प्राकृतिक झील अपने तैरते ईख द्वीपों और मछलियों के लिए प्रसिद्ध है। झील की परिधि के साथ हिंदू, बौद्ध और सिख मंदिर मौजूद हैं। ऐसा माना जाता है कि रिवालसर झील में तैरने वाले ईख, ये लिख देते हैं, तैरने वाले ईख के छोटे द्वीपों के पद्म संभव की संभावना है। पद्म संभव की एक मूर्ति प्रतिमा भी रिवालसर में बनाई गई है। माना जाता है कि ऋषि लोमस ने, ऋषि लोमास ने भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए अपनी तपस्या, अपनी तपस्या की है। गुरुद्वारा श्री रिवालसर साहिब दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी से जुड़े हुए हैं, जिन्होंने पहाड़ी राजाओं को मुगलों के खिलाफ अपनी लड़ाई में एकजुट होने के लिए बुलाया था। सभी धर्म के लोग बैसाखी पर पवित्र स्नान के लिए रिवालसर आते हैं। रिवालसर में तीन बौद्ध मठ हैं। इसमें गुरुद्वारा है जिसमें 1930 में मंडी के राजा जोगिंदर सेन ने बनाया था। हिंदू मंदिर है जो झील के पास भगवान कृष्ण, भगवान शिव और ऋषि लोमा को समर्पित है। नैना देवी जी मंदिर रिवालसर से 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। नैना माता का एक मंदिर पहाड़ी की चोटी पर मौजूद है। ऐसा माना जाता है कि सती की आंखें इस जगह पर गिर गई और नैना देवी का एक मंदिर इस पवित्र स्थान पर बनाया गया था। नैना देवी मंदिर के रास्ते पर पा, पांडवों की मां कुंती के नाम पर कुंड भायो मानव कुंड भायो मानव नामक एक और झील में आती है। ऐसा कहा जाता है कि अर्जुन ने अपनी मां के प्यास को बुझाने के लिए झील बनाई थी। इस क्षेत्र में स्थानीय रूप से सर के नाम से जाना जाने वाला पौराणिक कथाओं के छह अन्य झील मौजूद हैं। इन झीलों में अधिकांश पानी बरसात के मौसम के दौरान एकत्र होता है। रिवालसर जो है वो हिमाचल प्रदेश के मंडी हिमाचल प्रदेश के मंडी कस्बे से मंडी कस्बे से 24 किलोमीटर दूर सड़क मार्ग से जुड़ा एक प्राचीन तीर्थ है। यहाँ एक बड़ा सरोवर और सरोवर के निकट ही गुरु पद्म संभव द्वारा स्थापित मानी मानी पानी नामक बौद्ध मठ और एक गुरुद्वारा गुरुद्वारा भी स्थित है। इसे महर्षि लोमस की तपोभूमि माना जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, हिमाचल प्रदेश। ठीक है, हिमाचल प्रदेश के मंडी कस्बे से 24 किलोमीटर दूर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में महात्मा गांधी के जयंती के मौके पर तेज गति वाले अत्याधुनिक एयर एरोडायनेमिक डिजाइन युक्त तेजस रेल इंजन का राष्ट्र के नाम समर्पित किया गया। इस रेल इंजन का निर्माण भारत के कौन से रेल इंजन कारखाना में हुआ है? Option A diesel rail engine कारखाना, option B option B Medhapur rail engine कारखाना, ऑप्शन सी विद्युत रेल इंजन कारखाना, option D Chittaranjan rail engine कारखाना। देखिए, चितरंजन रेल इंजन कारखाना ने रेल इंजन के निर्माण में नया अध्याय जोड़ दिया है। कारखाना ने देश के सबसे तेज गति से दौड़ने वाले तेज गति से दौड़ने वाला रेल इंजन तेजस तैयार किया है। इस तेज गति वाले अत्याधुनिक एरोडायनेमिक डिजाइन युक्त तेजस रेल इंजन को राष्ट्र को समर्पित कर दिया गया है। इसके साथ ही रफ्तार के मामले में रेलवे में एक नए युग की शुरुआत हो गई है। इस इंजन को तेजस एक्सप्रेस के लिए तैयार किया गया है। भविष्य में राजधानी, शताब्दी समेत लंबी दूरी और तेज गति की खास ट्रेनों में इसका उपयोग किया गया है। इंजन की जो लागत है वो पैंतीस करोड़ पैंतीस करोड़ की है, पैंतीस करोड़ की लगी है। तेजस इंजन को रेल इंजन कारखाना चिरेका से चिरेका साइडिंग से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इंजन इंजन अत्याधुनिक आई आईजीबीटी प्रोपल्सन की वजह से 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दूरी तय करेगी। ध्यान रखिएगा ये 160 160 किलोमीटर पर आवर के गति से, ठीक है। इसको इसको ये बात भी लिख लीजिएगा शॉर्ट में, इसको चिरेका कहते हैं, ठीक है, चिरेका कहते हैं शॉर्ट में चितरंजन रेल इंजन कारखाना को। इसका निर्माण भारतीय रेल के तेजस प्रेस्टिजियस प्रीमियम यात्री ट्रेन के सफल इस्तेमाल को ध्यान में रखकर किया गया है, जो रेल यात्री सेवा में नए युग की शुरुआत माना जा रहा है। दो इंजन से युक्त शक्तिशाली तेजस के तेजस के प्रति इंजन की क्षमता 6000 हॉर्स पावर है। करीब 35 करोड़ की लागत से चिरेका ने इसका निर्माण किया है। इको फ्रेंड तेजस भारतीय रेल और विश्व रेल के मानचित्र पर पहला ऐसा विद्युत रेल इंजन है जो गति क्षमता, मॉडल, डिजाइन, तकनीक, रंग रूप, रूपांतरण और क्षमता के हिसाब से बिल्कुल नया और अद्वितीय है। पशु पुल सिस्टम पर आधारित इस विद्युत रेल इंजन की खासियत यह है कि यह दोनों ही छोरों से संचालित किया जा सकता है। यह चालक दल को बेहतरीन और सुविधाजनक सेवा उपलब्ध कराने तथा ध्वनि रहित प्रदूषण मुक्त, इको फ्रेंडली और ग्रीन है। इंजन से ही आप तेजस तेजस रेल इंजन कम लागत व कारखानों की ज्यादा ऊर्जा शक्ति देने वाला अत्याधुनिक इंजन है। इस इंजन की ट्रेन से कोई अतिरिक्त जनरेटर कार की जरूरत नहीं होने से रेलवे के खर्च में कमी आएगी और राजस्व में वृद्धि होगी, साथ ही प्रदूषण पर भी नियंत्रण होगा। तेजस रेल इंजन में ही बोगी व पेंट्री कार की कार को बिजली आपूर्ति हो सकेगी। तो इसका सही आंसर होगा option D Chittaranjan rail engine कारखाना यानी चिरेका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा सन आउटेज का संबंध किससे है? Option A computer virus, option B jute फसल की प्रजाति, option C satellite, option D एक प्रकार का बीमारी। देखिए, संचार सेवाओं को प्रभावित करने वाले सन आउटेज की समस्या 20 अक्टूबर तक आ सकती है। ऐसे में इसकी निगरानी करने वाली वेधशालाएं सतर्क है। इसमें सैटेलाइट यानी उपग्रहों को नुकसान पहुंचाने की आशंका करे आशंका रहेगी। इस कारण कुछ मिनट के लिए स्विच ऑफ कर दिया जाएगा, उन्हें स्विच ऑफ कर दिया जाएगा। इस यह स्थिति दो बार बनती है, साल में दो बार बनती है। पहली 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 उत्तर से दक्षिण के मध्य 20 फरवरी से 20 अप्रैल, ठीक है, ये पहली बार बनेगा। और आपका दूसरा बार बनता है 20 अगस्त से 20 अक्टूबर तक, 20 अक्टूबर ये दूसरी बार बनता है, ठीक है, 20 अक्टूबर तक रहती है। अभी तक सब सामान्य रहा, लेकिन अगले दो सप्ताह इसकी आशंका जताई जा रही है। आर्यभट्ट परीक्षण विज्ञान शोध संस्थान के खगोल विज्ञानी डॉक्टर शशि भूषण पांडे ने बताया कि साल में दो बार सन आउटेज की स्थिति बनती है। इसमें धरती से करीब 36 किलोमीटर, करीब छत्तीस, सॉरी, छत्तीस हजार सॉरी, छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर विचरण कर रहे सैटेलाइट पृथ्वी व सूर्य एक सीधे में आ जाते हैं। ऐसी स्थिति बनने पर सूर्य की किरणें सीधे धरती तक नहीं पहुंच पाती है, इस कारण संचार बाधित होती है। इसका मतलब आप ध्यान दीजिएगा, ये सूर्य है और ये आपका पृथ्वी है और जो सैटेलाइट है ये बीच में इस टाइम ये तो घूमता रहता है और ये जब ये दोनों बीच में आ जाते हैं तो ये जो सूर्य का किरण है ये डायरेक्ट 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 पृथ्वी तक नहीं आ पाती है, तो इससे जो है ये संचार संचार बाधित होते हैं। इसीलिए जो ये सन आउटेज होता है तो कुछ मिनट के लिए ये जो सैटेलाइट को इसको स्विच ऑफ कर दिया जाता है। बात करें इस जो अगर सन आउटेज होगा तो इसके प्रभाव क्या पड़ेंगे, तो स्टॉक एक्सचेंज प्रभावित होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण, टेलीविजन व इंटरनेट सेवाएं भी बाधित होती हैं। सन आउटेज जो होता है वो मात्र 12 मिनट का रहता है, मात्र 12 मिनट के लिए तक ही रहता है, ऐसा कुछ दिनों तक ही हो सकता है। तो होने के चांसेस बताए गए हैं, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सैटेलाइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में एलेक्स तूफान के एलेक्स तूफान ने कौन से महाद्वीप पर तबाही मचाई है? Option A Europe, option B दक्षिण अमेरिका, ऑप्शन सी उत्तरी अमेरिका, ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। देखिए ब्रिटेन में एलेक्स तूफान ने दस्तक दे दी है और ये करीब 100 किलोमीटर प्रति प्रति घंटे की रफ्तार से चली हवाओं ने कई पेड़ उखाड़ दिए और कई इलाकों की बिजली को बिजली गुल कर दी। तूफान के साथ मूसलाधार बारिश ने कई स्थानों पर बाढ़ की स्थिति भी पैदा कर दी है। समुद्री लहरों ने भी विकराल रूप ले लिया है। मौसम विभाग का कहना है कि तूफान के साथ बारिश जारी रहेगी। ब्रिटेन ब्रिटेन में 1987 के बाद यह पहला तूफान यह पहला बड़ा तूफान है जिसे ग्रेट स्टॉर्म भी कहा जाता है। ग्रेट स्टॉर्म जिसे ग्रेट ग्रेट स्टॉर्म भी कहा जा रहा है। तो ये जो है यूरोप महाद्वीप में आया है और ये रूस फ्रांस, सॉरी रूस बोल रहे हैं, फ्रांस के आसपास स्पेन, यहाँ पे तबाही मचाने के बाद अभी ये ब्रिटेन की तरफ बढ़ रहा है। तो ये सही आंसर होगा ऑप्शन ए यूरोप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण पर चर्चा करने वाले मंच डेयरिंग सिटीज 2020 जलवायु परिवर्तन सम्मेलन का आयोजन कौन से देश में किया जा रहा है? सॉरी इसको क्या लिख दीजिएगा, किया जा रहा है। Option A Colombia, option B Brazil, option C Germany, option D America. देखिए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को एक बार फिर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर पर्यावरण पर चर्चा करने के लिए आमंत्रित किया गया है। 7 अक्टूबर यानी आज के दिन ही आयोजित हुआ डेयरिंग सिटीज 2020 के मंच पर मुख्यमंत्री देश दुनिया के सामने अपने विचार रखेंगे। सम्मेलन की मेजबानी जर्मनी सरकार के शहर के वॉन शहर लिख देते हैं, वॉन वॉन शहर वॉन शहर में की जा रही है। डेयरिंग सिटी जलवायु परिवर्तन पर शहरी नेताओं का एक वैश्विक मंच है। विशेषकर कोरोना महामारी के संदर्भ में इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। केजरीवाल को जलवायु आपातकाल और पर्यावरण ये पर्यावरणीय स्थिरता से निपटने के लिए के लिए की गई बहुस्तरीय कार्रवाई पर चर्चा करने के लिए बगोटा यानी Colombia, Sao Paulo Brazil, Los Angeles USA और एटेम्बे यानी युगांडा के शहरी नेताओं और निर्णयकर्ताओं के साथ आमंत्रित किया गया है। ये मंच जलवायु से संबंधित विषय पर चर्चा करता है। इस विषय, इस कार्यक्रम में लेटिन अमेरिका, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका और एशिया से प्रतिष्ठित शहरों और उप व्यवसायिक नेता भी अगले पाँच वर्षों में अपने अपने शहर व क्षेत्र बदलाव पर विचार प्रस्तुत करेंगे। मुख्यमंत्री पूर्ण सत्र में बोलेंगे। देश भर में के एक हज़ार से अधिक मेयर, नगर पार्षदों, शहरी विचारक नेताओं, राष्ट्र सरकार के प्रतिनिधियों, शोधकर्ताओं, व्यापार जगत के नेताओं और सामुदायिक आयोजकों के अंतर्राष्ट्रीय को बहुआयामी दर्शकों को संबोधित करेंगे। तो ये जो है ये जर्मनी के वॉन शहर में हो रही है, ठीक है, जर्मनी के वॉन शहर में हो रही है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में गैर सरकारी संस्था people for ethical treatment of animal यानी पेटा और भारतीय पशु संरक्षण संगठन ने देश के एक देश के कौन से एकमात्र वन्यजीव संरक्षण अधिनियम मान्यता प्राप्त सर्कस के खिलाफ जनहित याचिका दायर की है? Option A Great Royal Circus, option B Grand Bombay Circus, option C Great Raymond Circus, option D Great Golden Circus. देखिए, केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण के ने हाई कोर्ट को बताया कि गुजरात का ग्रेट गोल्डन सर्कस ही एकमात्र देश का एकमात्र ऐसा सर्कस है जिसे वन्यजीव संरक्षण अधिनियम से मान्यता प्राप्त है। हाथियों के रखरखाव और प्रदर्शन के संबंध में कानूनों के प्रावधानों के कथित उल्लंघन को लेकर भी सर्कस सर्कस को नोटिस जारी करके कहा गया था कि क्यों न इसकी मान्यता रद्द कर दी जाए। प्राधिकरण ने न्यायमूर्ति विपिन सिंधी और रजनीश भटनागर की पीठ के समक्ष दायर हलफनामे में यह प्रतिवेदन दिया है। दरअसल वन्य जीवों के लिए काम करने वाली गैर सरकारी संस्था people for ethical treatment of animal यानी पेटा और भारतीय पशु संरक्षण संगठन परिसंघ यानी एफ आई ए पी ओ, इसका शॉर्ट फॉर्म में लिख लीजिएगा, F I A P O ने जनहित याचिका दायर की है। इसमें संस्था की ओर से पेश वकील अमन व स्वाति की ओर से दावा किया गया है कि कोरोना महामारी के कारण सर्कस में रह रहे वन्य जीवों को खाना खिलाने के खिलाफ खाना खिलाने में कठिनाई हो रही है। इस वजह से वन्य जीव भुखमरी के हालात पर पहुँच चुके हैं। इसके साथ ही मांग की गई है कि केंद्र को इस संबंध में प्रदर्शन करने वाले वन्य जीवों के संशोधन अधिनियम संशोधन नियम 2018 के संबंध में सूचित किया जाए, जो वन्य जीवों के प्रदर्शन और उनके प्रशिक्षण पर रोक लगाने का काम करता है।
आईपीएफओ आईपीएफओ 100 संस्थानों का एक समूह है जो पिछले कई सालों से वन्य जीवों के अधिकारों के लिए काम करता है। संस्था ने अपनी अपील में संवैधानिक वैधता के सेक्शन सेक्शन 21 से 27 तक जीव संरक्षण को चुनौती दायर की है। तो इसका सही आंसर होगा option A great golden circus. ध्यान रखिएगा ये देश का एकमात्र ऐसा सर्कस है जिसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम से मान्यता प्राप्त है, यानी यहाँ पे आप जानवरों जानवरों को रख सकते हैं, ऐसा सर्कस एक ही है, ठीक है, इंडिया में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में देश के कौन से राज्य में राज्य सरकार ने डेंगू के खिलाफ 10 हफ्ते 10 बजे 10 मिनट का अभियान चलाया है? Option A Maharashtra, option B Delhi, option C Orissa, option D Uttar Pradesh. देखिए दिल्ली सरकार का 10 हफ्ते 10 बजे 10 मिनट महाअभियान समाज के विभिन्न वर्गों के सहयोग में सहयोग से गति पकड़ रहा है। इसके पांचवें सप्ताह में स्कूली बच्चों को शामिल किया गया है। ये बच्चे डेंगू के बचाव को लेकर लोगों को जागरूक करेंगे। डेंगू के खिलाफ महाअभियान के तहत पांचवें सप्ताह में दिल्ली के सभी स्कूली बच्चों को अपने घरों के घरों में प्रत्येक रविवार को सुबह 10 बजे केवल 10 मिनट के लिए एकत्र पानी का निरीक्षण करके होमवर्क करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। अपने घरों का निरीक्षण करने और एकत्रण पानी को निकासी के बाद बच्चों को अपने दोस्तों को महाअभियान में शामिल होने के लिए फोन कर, करने और उनको अपने घरों में एकत्र पानी का निरीक्षण करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। इसी तरह सभी को डेंगू के मच्छर पैदा होने से रोकना है और अपने परिवार को डेंगू से बचाना है। तो ये जो है दिल्ली सरकार की तरफ से ये महाअभियान चलाया गया है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में महात्मा गांधी की एक सौ इक्यानवीं जयंती पर नाबार्ड ने भारत के कौन से देशव्यापी देशव्यापी सॉरी यहाँ फिर से मैं गड़बड़ कर दी हूँ, मिशन होगा, मिशन के लिए बारह हजार दो सौ अंठानवे करोड़ रुपए वितरित किए हैं। ऑप्शन ए राष्ट्रीय Swachh Ganga mission, option B Swachh Bharat mission Gramin, option C Swachh Gramin Swachh Bharat mission Gramin, option D Swachh Bharat mission शहरी। सॉरी ये दो बार हो गया है, ये दो बार हो गया है, छोड़े उसका इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलिए राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड ने स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत 3.29 करोड़ घरों में शौचालय के निर्माण के लिए बारह हजार दो सौ अंठानवे करोड़ रुपए वितरित किए हैं। महात्मा गांधी की एक सौ इक्यानवीं जयंती पर नाबार्ड ने देशव्यापी स्वच्छता को लेकर साक्षरता अभियान भी शुरू किया है। नाबार्ड की विज्ञप्तियों के अनुसार यह अभियान 26 जनवरी, ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा 26 जनवरी 2021 तक चलेगा। इसका मकसद गांव में रहने वाले लोगों को साफ सफाई और स्वच्छता को लेकर अच्छी गतिविधियों के बारे में जागरूक करना है। संस्थान ने कहा कि अभियान के तहत सरकार से सरकार के स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण जल जल स्वच्छता और बेहतर स्वास्थ्य कार्यक्रम को समर्थन मिलेगा। इसका मकसद कोविड 19 महामारी को देखते हुए ग्रामीण समुदाय के कमजोर तबकों को लेकर स्वच्छ सुविधाओं की पहुंच उपलब्ध कराना है। नाबार्ड के चेयरमैन जी आर चिंतला ने कहा कि कोविड 19 महामारी ने साफ पानी, स्वच्छता और स्वास्थ्य संबंधी ढांचागत सुविधा की जरूरत को रेखांकित किया। इसके इसमें इससे स्वच्छ भारत मिशन का महत्व बढ़ा है। इस अभियान के तहत नाबार्ड करीब 2000 गांवों को शामिल करेगा और स्वच्छता के संबंध में लोगों की जागरूकता का पता लगाएगा। इसके आधार पर ऋण सुविधा दी जाएगी। यह कर्ज सुविधा मुख्य रूप से घरों में शौचालय के निर्माण के लिए होगी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day.